दोस्तों, आज हम Gujarati authentic recipe katlu pak बनाएंगे, जिसे 32 तरह की औषधि के साथ बनाया जाता है और स्पेशली ये विंटर सीज़न के लिए महिलाओं के लिए बहुत ही फ़ायदाकारक है और डिलीवरी के बाद प्रसूता को भी ये दिए जाते हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी है। विंटर सीज़न में महिलाओं को खाना ही चाहिए। इससे जोड़ों का दर्द, कमर दर्द सब में राहत मिलती है। तो ये हमारे लिए बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना काटलू पाक रेसिपी। तो काटलू पाक बनाने के लिए सबसे पहले हम टिन को रेडी करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ओडी इकोबेक बेकिंग और कुकिंग पेपर लिया है। ये हेसल फ्री और कन्वीनियंट है, क्योंकि इसका यूज़ करने के बाद हमें यहाँ पर टिन को ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है और इसका हम बेकिंग के अलावा कुकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं और इसका रीयूज़ भी कर सकते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो आसानी से online ऑर्डर भी कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर टिन को रेडी कर लिया है। अब कढ़ाई में डेढ़ कप घी गर्म करने के लिए रखेंगे। अब उसी के साथ हम 2 कप गेहूं का आटा ऐड करेंगे। आटा हमें वही लेना है जिसकी हम चपाती बनाते हैं। अब इसे हमें लगातार चलाते हुए भुनना होगा। तो आटे का कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसे भुनना होगा, या फिर अच्छी सी खुशबू आने लगे तब तक हमें इसे भुनना होगा। और भुनने में 7 से 8 मिनट लगेंगे। तो यहाँ पर मुझे घी थोड़ा सा कम लग रहा था, तो मैंने 2 टेबलस्पून जितना घी और ऐड किया है। तो अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। दोस्तों, अभी तक आपने Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ही आसान सी और परफेक्ट रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को LIKE, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आटा अच्छे से भुन गया है। तो उसी के साथ हम 1/4 कप गोंद ऐड करेंगे और गैस हम यहाँ पर बंद कर देंगे। आटा काफ़ी गर्म है तो गोंद उसमें ही फूल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि गोंद अच्छे से फूल गया है। अब उसी के साथ हम आधा कप सूखा नारियल ऐड करेंगे और 1/3 कप पीसे हुए dry fruits भी ऐड करेंगे और इसे चलाते हुए कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे, ताकि नारियल और dry fruits भी इसमें अच्छे से भून जाए।
और सारी चीज़ें हमें गैस बंद करने के बाद ही ऐड करनी होगी।
अब उसी के साथ हम पौना दो कप गुड़ ऐड करेंगे और 1/4 कप काटलू पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो काटलू पाउडर मैंने राजकोट से मंगवाया है, क्योंकि ये सब जगह पर नहीं मिलता, लेकिन कोई कोई आयुर्वेदिक स्टोर में ये मिल जाएगा। और इसे बत्तीसू भी कहते हैं, क्योंकि इसमें 32 तरह की औषधियाँ होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि गुड़ अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसे हम इकोबेक पेपर लगाए हुए टिन में निकाल लेंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे।
और बारीक कटे हुए काजू बादाम पिस्ता से गार्निश करेंगे और कटोरी की सहायता से इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि dry fruits है वो अच्छे से चिपक जाए। अब किनारों को भी हम अच्छे से प्रेस कर देंगे। अब गर्म गर्म katlupak में ही हम कट्स लगा देंगे, क्योंकि अगर ये ठंडा हो गया तो कट्स लगाना मुश्किल हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर गोंद ऐड किया है तो कट करने में थोड़ी सी मुश्किल होगी। तो जितनी साइज़ में आपको पीसेस चाहिए उसी के हिसाब से आप यहाँ पर कट्स लगा सकते हो और आप चाहे तो इस मिश्रण के लड्डू भी बना सकते हो। अब इसे हम बिल्कुल ठंडा होने देंगे। जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब हम इसे ट्रे से निकाल लेंगे। तो हमने यहाँ पर ओडी इकोबेक पेपर लगाया था तो हम इसे आसानी से डिमोल्ड कर सकते हैं। अब हम पीसेस निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा katlupak बहुत ही अच्छा बना है और सच में दोस्तों ये खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है। तो इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।